नमस्ते दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल the task Barbie में स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है।
Neelima, दस तो बज गए, ट्यूशन के बच्चे आते ही होंगे तो उन्हें अपने कमरे में बिठाकर पढ़ा देंगे। नीलू, कमरे में तो जगह ही नहीं है, छोटा सा कमरा है। मेरी माँ तो छत पर ही कुर्सी टेबल लगा देती है। Neelima तो सही कह रही है, लेकिन एक बोर्ड भी तो लगाना होगा। बोर्ड किस लिए? इतने ज़्यादा बच्चे तो है ही नहीं कि बोर्ड लगाना पड़े, ले देकर एक ही सारवी है। Neelima, एक बच्चा हो या दस, अध्यापक की हमेशा कोशिश रहनी चाहिए कि बच्चों को अच्छे से पढ़ाया जाए। तो सही कह रही है, लेकिन इतनी जल्दी बोर्ड टेबल कुर्सी कहाँ मिलेगा? Neelima तो चिंता मत कर, मैंने सब चीज़ ऑनलाइन ही बुक कर दी थी, थोड़ी देर में ट्रक या ट्रैक्टर से सब सामान आ जाएगा। अरे वाह नीलू, फिर तो मज़ा आ जाएगा पढ़ाने में। हाँ हाँ, तभी तो बुक कर दिया मैंने।
तभी नीलू का फोन बजता है।
मैडम, आपका ऑर्डर था, कहाँ पर आना है?
भैया अभी आप कहाँ पर हैं?
मैडम, मैं अभी हनुमान मंदिर के पास हूँ।
तो भैया वहाँ से किसी से भी पूछ लीजिए कि मुझे हौरी जी के यहाँ जाना है, लोग रास्ता बता देंगे।
ठीक है मैडम, मैं घर पहुँचकर फोन करता हूँ।
ठीक है। अरे वाह, सब सामान आ गया। ट्यूशन खोला है तो अच्छे से चलाएं ताकि खूब बच्चे पढ़ने आए। हाँ, बात तो सही कह रही है।
तभी डिलीवरी बॉय सामान लेकर आ जाता है। हौरी लाल का घर यही है क्या?
हाँ यही है, हमने ही सामान बुक किया था।
हम आ रहे हैं, आप एक मिनट रुकिए। आप ही नीलू हैं?
जी भैया, मैं नीलू हूँ।
मैडम, मैं सामान उतार कर यहाँ रख देता हूँ।
जी भैया, यहीं उतार कर रख दो।
अरे जल्दी जल्दी सामान उतार देता हूँ, मुझे और भी सामान डिलीवर करने जाना है। डिलीवरी बॉय जल्दी जल्दी सारा सामान सीढ़ियों के पास उतार कर रख देता है। मैडम, मैं यहीं बेंच उतार देता हूँ। हाँ भैया, वहीं सारा सामान लाइन से लगा दो। ठीक है, मैं लाइन से लगा देता हूँ। ये लीजिए, मैंने आपकी सारे डेस्क लाइन से लगा दिए हैं।
भैया छह कुर्सी थी।
मैडम उतार रहा हूँ, आपका पूरा सामान देने के बाद ही जाऊँगा। ये लो, आपकी एक डेस्क और उतार दिया मैंने। बस बोर्ड रह गया, यहीं उतार दूँ या घर के अंदर रख दूँ?
आप बोर्ड भी यहीं पर उतार दीजिए, सारा सामान एक साथ हो जाएगा।
ये लीजिए मैडम, मैंने आपका बोर्ड भी उतार दिया, सीढ़ी के पास खड़ा कर देता हूँ। मैडम एक बार अपना सारा सामान चेक कर लीजिए, फिर मैं चलता हूँ।
सब सामान सही है, आप जा सकते हैं।
Thank you madam, मैं चलता हूँ। डिलीवरी बॉय चला जाता है।
नीलू, तूने तो बड़ी सुंदर कुर्सी मंगा ली। हाँ हाँ, सब यूट्यूब पर देखा है, जो अच्छा लगा ऑर्डर कर दिया। अच्छा अब छत पर जल्दी जल्दी कुर्सी रखते हैं। नीलू, हम छत पर नहीं, यहीं पढ़ाएंगे। सीढ़ियों से चढ़ने पर बच्चे गिर भी सकते हैं। Neelima, तूने ये बात तो सही कही, बच्चे गिर भी सकते हैं। चल नीचे ही डेस्क सेट कर लेते हैं।
दोनों सीढ़ियों के पास डेस्क को सेट करने लगते हैं।
नीलू, डेस्क तो बहुत बढ़िया है, सोच समझ कर मंगाया है मैंने।
थोड़ी ही देर में सारे डेस्क सेट हो जाते हैं।
नीलू, अंदर से अपने बैठने के लिए कुर्सी ले आ। अरे हाँ, लाती हूँ मैं। दो कुर्सी ले चलती हूँ, एक Neelima के लिए और एक अपने लिए।
नीलू कुर्सी लाकर रख देती है।
यार कितना सुंदर लग रहा है, मजा आ गया। अब बस बच्चे आ जाएं। तो चिंता मत कर, माता रानी सब कर देंगी। अब ये सोच बोर्ड कैसे लगाएं, डंडे से लगा देते हैं, मतलब डंडे पर बोर्ड को खड़ा कर देते हैं। सही कह रही है तू।
दोनों मिलकर जल्दी से बोर्ड लगा देती हैं।
सब काम हो गया, शार्वी भी आती ही होगी।
तभी शार्वी अपने साथ तीन बच्चों को और लाती है।
गुड मॉर्निंग Neelima दीदी, गुड मॉर्निंग नीलू दीदी। गुड मॉर्निंग शार्वी, कैसी हो? ये तुम्हारे साथ तीनों लड़कियां कौन हैं? ये पायल है, मेरी बुआ की लड़की, और ये रोशनी है, मेरी चाची की लड़की, और ये हगंदा माई है, ये है मेरी छोटी बहन। <laughs> लेकिन इसका नाम हगंदा माई क्यों है दीदी? क्योंकि ये कभी भी हक देती है। <laughs> मतलब ये सब भी ट्यूशन पढ़ने आए हैं ना? हाँ दीदी। अरे वाह, देखा Neelima, माता रानी ने अपने आप भी तीन बच्चे बढ़ा दिए। अब सब लोग कुर्सी पर बैठ जाओ, अब पढ़ाई शुरू करते हैं।
सभी बच्चे कुर्सी पर बैठ जाते हैं।
अच्छा अब आप सब बताओ कि आप सब एक ही क्लास में हो क्या? मैं नर्सरी में हूँ। मैं भी नर्सरी में हूँ और मैं एल के जी में हूँ। मैं प्ले स्कूल में पढ़ती हूँ। अच्छा, आ से अनार किसको किसको आता है? मुझे आता है, लेकिन मैं भूल जाती हूँ। मैं भी भूल जाती हूँ। अच्छा अब आप सबको नीलू दीदी पढ़ाएंगी। हाँ Neelima, तुम कुर्सी पर बैठो, मैं पढ़ा रही हूँ।
नीलू बोर्ड पर आ से अनार लिखने लगती है और लिख देती है।
अच्छा मुझे ये बताओ, अनार कितने लोगों ने खाया है? मैंने अनार का दूध पिया है। अरे वाह गंडा माई। तो बच्चों, आ से क्या होता है? आ से अनार, सब मेरे साथ बोलो। आ से अनार, बड़े आ से आम, सब बोलेंगे।
आ से अनार।
आम तो सबने खाया ही होगा। किस किसने खाया है आम? अच्छा पहले आ से आम बोलो।
आ से आम। मैंने भी खाया है आम, लेकिन मैडम आम में केला भी निकलता है। अरे वाह गंडा माई, तुम तो बहुत समझदार हो। सब लोग गंडा माई के लिए ताली बजाएंगे।
तभी एक औरत अपने बच्चे को लेकर आती है।
Neelu neelima का कोचिंग सेंटर यही है क्या? हाँ जी यही है। बोलिए आपको क्या काम है? आप ही छोटे बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती हैं? हाँ हम ही पढ़ाते हैं।
मुझे अपनी बेटी का नाम लिखवाना था।
बच्ची का क्या नाम है बताइए? मेरी बच्ची का नाम है अर्पिता। ठीक है, आप बच्ची को छोड़कर जाइए, बच्ची का नाम लिख गया है।
ठीक है, मैं इसे छोड़कर जा रही हूँ, दो घंटे में लेने आ जाऊंगी। औरत बच्चे को छोड़कर चली जाती है। बच्चा जाकर बेंच पर बैठ जाता है।
अरे आलू, तू भी इस ट्यूशन में आ गई पढ़ने। शारवी, इसका नाम अर्पिता है। जानती हूँ, लेकिन सब लोग इसे आलू बुलाते हैं। ये स्कूल में मेरे साथ ही पढ़ती है।
चलो अब कोई बोलेगा नहीं, अब पढ़ाई शुरू करते हैं।
ये क्या है? आ से अनार, बड़े आ से
आम।
अरे वाह, सब बच्चों को याद हो गया। अब सब लोग अपनी अपनी कॉपी में लिखकर मुझे दिखाओ।
ठीक है मैम। सभी बच्चे अपनी अपनी कॉपी निकाल लेते हैं और लिखने लगते हैं।
मैडम मैं नहीं लिख पा रही हूँ, मैं अभी आकर आपको लिखवाती हूँ।
फिर नीलू हगंडा माई का हाथ पकड़वा कर लिखवाने लगती है।
अब सभी बच्चे Neelima दीदी से अपनी कॉपी चेक करवाएंगे। हाँ दीदी देखो मैंने लिख लिया है। ये देखो दीदी मैंने भी लिख लिया है।
सभी बच्चे लाइन से खड़े हो जाते हैं कॉपी चेक करवाने के लिए।
अरे वाह, सबने अच्छा लिखा है। सब एक दूसरे के लिए तालियां बजाओ। अरे वाह, हगंडा माई को भी लिखने आ गया। हगंडा माई के लिए भी ताली बजाओ स्पेशली, एक ही बार में लिखना सीख गई।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching this video. Bye bye.